नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। कन्या राशि वक्री शुक्र का राशि परिवर्तन 30 दिसंबर 2021 से लेकर 27 फरवरी 2022 तीन जगह से बड़ा धन लाभ होगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन के बारे में। शुक्र ग्रह का राशि परिवर्तन होने वाला है तो इसका कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर कैसा प्रभाव दिखाई देगा, यह जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो देखिए, 30 दिसंबर 2021 की सुबह नौ बजकर तिरालीस मिनट पर शुक्र ग्रह मकर राशि को छोड़कर धनु राशि में वक्री अवस्था में चले जाएँगे और गोचरी अवस्था में रहेंगे और 27 फरवरी 2022 तक धनु राशि में ही शुक्र ग्रह रहने वाले हैं। तो इसका कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर कैसा प्रभाव दिखाई देगा, इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाले हैं। तो देखिए, शुक्र ग्रह का सभी ग्रहों में विशेष महत्व है क्योंकि शुक्र ग्रह को भौतिक सुखों के साथ साथ शारीरिक और मानसिक सुखों का कारक ग्रह माना जाता है। शुक्र ग्रह को व्यक्ति के जीवन में धन व भौतिक सुख का यानी मनुष्य के नेत्र के द्वारा जो भी चीज़ें दिखाई दे, जो सुंदर हो, उस पर शुक्र का प्रभाव होता है। संगीत, भौतिकता, नृत्य और देह सुख, ऐशो आराम, वैभव, ऐश्वर्य का कारक शुक्र ग्रह को माना जाता है। यदि कुंडली में शुक्र ग्रह मजबूत स्थिति में हो तो जातक को धनवान धनवान जल्द बना देते हैं और गाड़ी वाहन का सुख भी देते हैं। कम उम्र में ही गाड़ी वाहन का सुख देते हैं और वैवाहिक जीवन में काफ़ी सुख मिलता है। प्रेम जीवन भी इनका मजबूत रहता है। वहीं अगर शुक्र ग्रह कमजोर हो या फिर पीड़ित हो पाप ग्रहों से या फिर निर्बल हो तो कुंडली में, तो फिर शुक्र ग्रह के अशुभ प्रभावों को भी देखने को मिलता है, जैसे कि शारीरिक सुख में कमी, वैवाहिक जीवन में यानी कि अशुभता, लड़ाई झगड़े या फिर वाहन का या फिर आपको घर जमीन का सुख ना मिलना, यानी कि जितने भी ऐशो आराम की चीज़ें हैं उनमें सुखों में कमी दिखाई देता है। इसलिए शुक्र ग्रह का मजबूत होना कुंडली में बहुत मायने रखता है। चलिए अब जान लेते हैं शुक्र ग्रह का ये जो राशि परिवर्तन वक्री अवस्था में करने जा रहे हैं 30 दिसंबर 2021 से 27 फरवरी 2022 तक जब धनु राशि में रहेंगे तो इसका कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर कैसा प्रभाव दिखाई देगा। चूँकि यहाँ पर कन्या राशि के जातकों ये जो शुक्र ग्रह का राशि परिवर्तन होगा ये आपके चौथे भाव पे यानी कि सुख भाव पे होगा। चौथा भाव जमीन प्रॉपर्टी का होता है, वाहन का सुख होता है, अनेक प्रकार के सुख सुविधाओं का होता है। तो कन्या राशि के जातकों के ऊपर किस प्रकार का प्रभाव शुक्र ग्रह का ये राशि परिवर्तन होगा, किस प्रकार से दिखाई देगा, आज की इस वीडियो में जानेंगे। संपूर्ण विषय के बारे में बात करेंगे। आपका करियर कैसा रहेगा, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, बिजनेस व्यापार कैसा रहेगा कन्या राशि के जातकों, वहीं विदेश जाने की स्थिति कैसी रहेगी, धन की स्थिति कैसी रहेगी, प्रेम संबंध, एजुकेशन कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, पारिवारिक स्थिति कैसी रहेगी। तो चलिए सबसे पहले कन्या राशि के जातकों हम बात करेंगे शुक्र ग्रह का ये जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है धनु राशि में, तो इसका आपके करियर और बिजनेस व्यापार पे कैसा प्रभाव दिखाई देगा।
तो कन्या राशि के जातकों, कैरियर में आपको बहुत बड़ी उपलब्धि प्राप्त हो सकती है। सैलरी में वृद्धि होगी तो पहले जो धन के स्रोत हैं इधर से आएँगे, यानी कि कैरियर से आएगा और कैरियर में जो प्रमोशन रुका हुआ था वो प्रमोशन कन्या राशि के जातकों को मिलता हुआ नजर आएगा। साथ ही बिजनेस व्यापार में लाभ होगा। दूसरा, दूसरी जगह से यानी धन आएगा, वो आपको लॉटरी सट्टा और रुका हुआ फंसा हुआ धन के रूप में प्राप्त होगा। साथ ही कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी। कन्या राशि के जातकों ये जो डील फाइनल होगी तो ये बहुत ही मायने रखेगी। शुक्र ग्रह का ये राशि परिवर्तन आपके लिए कई मामलों में बहुत ही उपलब्धियों से भरा रहने वाला है। कन्या राशि के जातकों शुक्र ग्रह का यह राशि परिवर्तन आपके लिए 30 दिसंबर 2021 से 27 फरवरी 2022 तक कई बड़ी उपलब्धियों को देकर जाएगा। कई बड़ी उपलब्धियाँ प्राप्त होती नजर आएगी। साथ ही बैंकिंग के क्षेत्र से कोई महत्वपूर्ण आपके डील फंड लोन मंजूर होंगे और इस लोन के मंजूर होने से कन्या राशि के जातकों आपकी आर्थिक स्थिति, आपकी वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। कन्या राशि के जातकों निश्चित तौर पर शुक्र ग्रह का यह राशि परिवर्तन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। हालाँकि जो चुनौतियाँ का जो चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा था पहले, उन बाहर इन सभी चुनौतियों से बाहर निकलने का मौका मिलेगा। मान सम्मान में वृद्धि होगी, गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त होगा। अब चूँकि नए साल की शुरुआत भी हो जाएगी तो आपको विशेष उपलब्धियाँ भी प्राप्त होंगी और शुक्र ग्रह सुख सुविधाओं के कारक माने जाते हैं तो ऐसो आराम में वृद्धि होगी, सुख सुविधाओं में वृद्धि करेंगे। गाड़ी, बंगला, धन संपत्ति सब कुछ मिलता हुआ नजर आएगा। तीन जगह से बड़ा धन लाभ होगा। एक तो नौकरी के रूप में, नौकरी के क्षेत्र से आएगा, दूसरा आपको बिजनेस व्यापार से, तीसरा बैंकिंग के क्षेत्र से, या फिर साझेदारी में करते हैं बिजनेस व्यापार तो इधर से भी का, काफ़ी अच्छा लाभ होगा और वैवाहिक जीवन में सुख प्राप्त होगा, दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ प्राप्त होंगी। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे कन्या राशि के को जीवन साथी से अभी तक जो मनमुटाव चल रहे थे वो खत्म होंगे और संतान के रूप में भी बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी। संतान की चाहत पूरी होगी कन्या राशि के जातकों। तो वहीं कन्या राशि के जातकों शुक्र ग्रह के इस राशि परिवर्तन से आपके पारिवारिक जीवन में जो मुद्दे जो मुद्दे अनसुलझे थे वो सुलझते हुए नजर आएँगे। जमीन प्रॉपर्टी का सौदा होगा, साथ ही सुख सुविधाओं में वृद्धि करेंगे, गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे। अविवाहित जातकों के नए रिश्ते आएँगे, नए रिश्तों की चर्चाएँ होंगी, नए रिश्ते तय होते नजर आएँगे। तो कन्या राशि के जातकों शुक्र ग्रह के इस वक्री शुक्र ग्रह के इस राशि परिवर्तन से कई विशेष लाभ होगा और वक्री शुक्र ग्रह का ये जो राशि परिवर्तन होगा आपके लिए कई तरह से कामयाबी दिलाकर जाएँगे। तो कन्या राशि के जातकों स्टूडेंट के लिए भी अच्छा रहेगा। वक्री ग्रह का यानी वक्री शुक्र का ये जो राशि परिवर्तन होगा ये आपके स्टूडेंट यानी पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में भी उपलब्धियाँ देकर जाएँगे और कई प्रकार की उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी। जैसे कि पढ़ाई लिखाई पर कोई महत्वपूर्ण आपके एग्जाम देने हैं तो उसमें सफलता प्राप्त होगी और कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें लाभ होगा, या फिर आप इसमें विदेश जाकर कोई महत्वपूर्ण शिक्षा के मामले में कोई काम है या फिर शिक्षा के क्षेत्र में कोई एग्जाम वगैरह है तो उसमें लाभ होगा। साथ ही स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी, स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा, बेहतर रहेगा।
स्वास्थ्य में जो रुकावटें चल रही थी, उससे आपको बाहर निकलने का मौका मिलेगा। साथ ही राजनीतिक क्षेत्र से भी लाभ होगा और समाज में मान सम्मान की वृद्धि होगी, यात्राएँ हो सकती हैं, ये विदेश की यात्राएँ भी हो सकती हैं, कैरियर, बिज़नेस, व्यापार से संबंधित भी यात्राएँ हो सकती हैं। तो कन्या राशि के जातकों, शुक्र, वक्री शुक्र ग्रह के इस राशि परिवर्तन से ये जो यात्राएँ होंगी, ये आपके लिए काफ़ी लाभप्रद रहेगी। बिज़नेस, व्यापार, कैरियर के सिलसिले से यात्राएँ हो सकती हैं, धार्मिक यात्राएँ भी हो सकती हैं। पिताजी के साथ संबंध अच्छे होंगे, माता जी के साथ संबंध अच्छे होंगे। चौथे भाव पे ये शुक्र ग्रह यानी कि वक्री अवस्था में राशि परिवर्तन कर रहे हैं तो चौथा भाव यानी सुख साधनों का, ज़मीन प्रॉपर्टी में लाभ होगा, गाड़ी वाहन में, में सुख प्राप्त होगा। और साथ ही प्रारंभिक शिक्षा जिनकी है यानी कि एक से लेकर जिनकी दसवीं तक जो पढ़ते हैं उनके लिए बहुत अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। उनकी पढ़ाई लिखाई पे उनका मन लगेगा, फोकस बना रहेगा और समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, लोगों की मदद कर सकते हैं, लोगों के बीच आपका उठना बैठना काफ़ी अच्छा रहेगा। तो कन्या राशि के जातकों, शुक्र ग्रह का यह राशि परिवर्तन आपके लिए कई महत्वपूर्ण अवसर देकर जाएँगे। और अगर हम उपाय की बात करें तो आप ओम सुम शुक्राय नमः इस मंत्र का जाप करें तो शुक्र ग्रह मजबूत होंगे और उनका रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। साथ ही शुक्रवार के दिन अगर आप शिवलिंग पर थोड़ा सा चावल चढ़ा दें तो ये विशेष लाभ होगा। शुक्र ग्रह के शुभ फल आपको मिलते नजर आएंगे। अगर आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह कमजोर हैं या फिर अच्छी स्थिति में नहीं है तो निश्चित तौर पे इससे लाभ होगा। लेकिन कन्या राशि के जातकों, एक चीज़ का ध्यान रखें कि शुक्र ग्रह ये जो राशि परिवर्तन वक्री अवस्था में कर रहे हैं तो ये 30 दिसंबर 2021 से और 27 फरवरी 2022 तक आपको तीन जगह से जरूर बड़ा धन लाभ देकर जाएंगे। कैरियर से रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, दूसरी जगह से लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, कोई इंपॉर्टेंट डील फाइनल होगी और बैंकिंग के क्षेत्र से लोन वगैरह मंजूर हो सकता है। तो ये था आज की इस वीडियो में कन्या राशि वाले जातकों के लिए शुक्र ग्रह का यानी वक्री शुक्र ग्रह का राशि परिवर्तन 30 दिसंबर 2021 से 27 फरवरी 2022 तक का राशिफल। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी, जय शनि।